हेलो बच्चा लोगों, कैसे हो? बढ़िया। चलिए, मेरा नाम है ALKESH SIR from Aaradhya Classes city M Ahmedabad. चलिए दोस्तों, आज ट्वेल्थ साइंस INGLISH MEDIUM वाले बच्चों के लिए फिजिक्स में जो चैप्टर थ्री है करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसका एक्सरसाइज का third question. Okay, ten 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 ten, देवियों सज्जनों, आ रहा है, लॉन्च हो रहा है ALKESH SIR का फंडा फोकस। चलिए दोस्तों, पहला फंडा फोकस है, मान लो मैं रजिस्टर को सीरीज में कनेक्ट करता हूँ, हाँ रजिस्टर को सीरीज में कनेक्ट करता हूँ, तो इक्विवेलेंट रजिस्टर क्या आएगा मुझे बोल दो जरा। तीन है, मान लो तीन है, तीन रजिस्टर को मैं सीरीज में ज्वाइन कर रहा हूँ, तो इक्विवेलेंट रजिस्टर क्या आएगा sir? R one plus R two plus R three. Done है, डन है, ओके। चलो दूसरा फंडा फोकस है, आप ये फॉर्मूला जानते हो बचपन से, किसी को बोलना नहीं, अपने घर की बात है। ओके सर, क्या आप वोल्टेज नहीं जानते हो? ओहम ओहम ओहम्स लॉ है, टिंगनिंग टिंगनिंग, डन। तो बस ये तीन फंडा फोकस आपकी लाइफ में है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। Don't fear, ALKESH SIR is here. तीन फंडा क्लियर है। चलिए आ जाइए, स्टार्ट करूं मैं? हाँ, अरे हाँ, कलर पेन यूज़ करूँ ना, तो ऐसा बोल देना, इसमें क्या है। चल okay, let me start. Okay, अब पढ़िए दोस्तों, क्वेश्चन को पढ़िए। Three resistor one ohm, two ohm and three ohm are combined in series. चलो पहला, what is the total resistance of the combination? Yes sir, yes sir, बिल्कुल हम निश्चिंत हो गए सर, पहला फंडा फोकस आपका काम में आ गया सर, क्या बात है सर। चलो तो सर्किट ड्रॉ करता हूं मैं, जुपाक जुपाक जुपाक, ये कैसा सर्किट बा? ये वन ओहम, ये टू ओहम, ये थ्री ओहम, ठीक है। सो मैं लिख सकता हूँ पहला, कुछ नहीं याद आ रहा है मुझे सर, पहले ये पूरा करने दो, मांड मांड आया एक सवाल। चलो तो पहला क्वेश्चन बा, R equivalent is equals to R one plus R two plus R three six ohm. चलो पहला क्वेश्चन क्लियर। हाँ सर, अब बोलो सर, अब हम सुनेंगे आप जो बोलोगे वो, पहला तो ये कर देंगे हम। Okay, if the combination, this combination one ohm, two ohm and three ohm, this combination is connected to a battery of E M F twelve volt, twelve volt की बैटरी के साथ कनेक्ट करना है, तो अपनी घर की बात है रे, ये कनेक्ट कर दे बैटरी से, कोई इश्यू है क्या? नहीं है सर। ई एम एफ कितना है? बारह वोल्ट। यहाँ पे लिख दे भाई ई इज इक्वल्स टू बारह वोल्ट। हाँ, इन्फॉर्मेशन में लिख दें, तगड़ा रहने का काम में आएगा।
And negligible internal resistance, इसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगा ना भैया, आर, वो नेग्लिजिबल है मतलब ज़ीरो ले लेता हूँ। हाँ, इसका ऑब्वियसली इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, वो नेग्लिजिबल है तो मैंने उसको ज़ीरो ले लिया। उन्होंने बोला है बारह वोल्ट का ईएमएफ है लेकिन नेग्लिजिबल इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक है। Obtain the potential drop across each resistance, हर एक रेजिस्टेंस का पोटेंशियल, ये रेजिस्टेंस का दो छेड़ा है, इस रेजिस्टेंस का दो एंड है, इस रेजिस्टेंस का दो एंड है, हर एक दो एंड पे पोटेंशियल ड्रॉप फाइंड कीजिए। ये यहाँ पे पोटेंशियल वी वन, दूसरे वाले में यहाँ पे वी टू और तीसरे वाले में यहाँ पे वी थ्री, ऐसे पोटेंशियल ड्रॉप्स फाइंड करने हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, घर की बात है। चलो जाओ, दूसरा क्वेश्चन क्या है, समझ गए ना? ये तो पूरा क्लियर हो गया आपके माइंड में, सिक्स ओहम, सिक्स ओहम। दूसरा देखिए, if the combination is connected to the twelve volt where negligible internal resistance are zero, so find out the potential drop in across each resistance. Okay, चलिए दूसरी बात करते हैं हम। पोटेंशियल ड्रॉप फाइंड करना है हर एक रेजिस्टेंस में। तो पोटेंशियल ड्रॉप फाइंड करने से पहले दोस्तों, पहला वाला रेजिस्टेंस है उसमें पोटेंशियल ड्रॉप फाइंड करने जाऊंगा तो V is equals to I R लगेगा। पहला रेजिस्टेंस है तो V is equals to I R one. हाँ भाई, आई तो कांस्टेंट ही रहने वाला है ना, हाँ सीरीज कनेक्शन है तो आई कांस्टेंट रहेगा। ओके सर, तो अब देखिए सर, और सेकंड वाले की बात करूँ तो I R to, तीसरे वाले की बात करूँ तो V three is equals to I R three. Potential drop तो यही होता है, है कि नहीं? ओके सर, हाँ तो अब बता, आई तो तेरे पास है नहीं, R one R two R three है, आई तो तेरे पास है नहीं। सर मेरे पास फार्मूले हैं, फार्मूले हैं, यस। ई कितना, ई कितना बारह, टोटल आर कितना, आर इक्विवेलेंट छः, प्लस इंटरनल रेजिस्टेंस तो जीरो बोला है, छः और बारह, I is equals to two ampere. बोल है कि नहीं? तो फिर हो गया तीनों फंडा का फोकस का यूज़ की नहीं? आ जा चलो, आई दो, आर वन है वन मतलब टू वोल्ट, आई है दो, are to है दो मतलब फोर वोल्ट, ये दो और ये थ्री मतलब सिक्स वोल्ट। बोल डन है कि नहीं? इतने इजी इजी क्वेश्चन हैं दोस्तों। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए थैंक यू।